दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, एक किसान अपने खेत में काम कर रहा था। अचानक उसे एक घोंसला दिखा। उस घोंसले में उसे एक बाज ईगल का अंडा दिखा। उसने देखा कि गलती से एक मादा बाज अंडा वहीं छोड़कर कहीं उड़ गई है। उस किसान ने उस अंडे को ध्यान से उठाया और अपने घर के पीछे मुर्गियों के अंडों के साथ रख दिया। थोड़े समय बाद मुर्गियों के अंडों में से मुर्गी के बच्चे निकले और उस बाज के अंडे में से एक छोटा सा बाज निकला। वह बाज भी मुर्गी के बच्चों के समान मुर्गी को देखकर ही बड़ा हुआ। वह बाज बस मुर्गियों जैसे दाना खाता, मुर्गियों के साथ सिर्फ जमीन पर घूमता, सीधी लाइन में चलता, सबसे डरकर रहता। बचपन से मुर्गियों के साथ रहकर उस बाज को लगा कि वह भी एक मुर्गी ही है। उस बाज की पूरी जिंदगी ऐसी ही गुजरी। एक दिन जब वह बाज बूढ़ा हो गया तो उसने आखिर आसमान में देखने की हिम्मत करी। उसने ऊपर देखा तो उसे आसमान में बहुत ऊंचा एक बाज शान से उड़ता हुआ दिखाई दिया। बूढ़ा बाज निराश हो गया। उसने खुद से कहा, काश अगर मैं भी बाज होता तो मैं भी आसमान में उड़ पाता। दोस्त, जीवन की सबसे बड़ी विडंबना यह है कि ज्यादातर लोगों की कहानियां भी ऐसी ही होती हैं। वह पैदा बाज के रूप में होते हैं, लेकिन बड़े होते होते उनके आसपास का समाज उनके दिमाग में बैठा देता है कि उन्हें उड़ने के सपने नहीं देखना चाहिए, क्योंकि वह भी उनके समान औसत दर्जे के ही हैं। आपके बारे में नेगेटिव बातें बोलने वाले लोग भी उन मुर्गियों की तरह हैं दोस्त। भले ही आप में उड़ने की क्षमता है, फिर भी वह आपके पंख इसलिए काटने का प्रयास करेंगे क्योंकि उन लोगों में खुद उड़ने की क्षमता नहीं है। आप एक बाज के रूप में पैदा हुए हो दोस्त। आप कितना भी ऊंचा उड़कर कुछ भी करने की काबिलियत रखते हो, बस अपने आसपास की मुर्गियों से बचकर रहना। इसीलिए कहा जाता है, जैसा आप सोचते हैं वैसा आप बन भी जाते हैं। था वो बाज, लेकिन सोच लिया कि मैं मुर्गी हूं। और सोच और संगति का असर देखिए दोस्त कि जिसको खुले आसमान की ऊंचाइयों को छूना था वो जमीन पर मुर्गी बनकर पूरा जीवन निकाल दिया अपना। आप जिंदगी में कितनी बार हारे हैं ये कोई मायने नहीं रखता दोस्त, क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं। गिरने पर भी हर बार उठ जाना और दोबारा फिर कोशिश करना ही असली जीत है। आधा रास्ता चलकर कभी भी वापस लौटने की ना सोचे, क्योंकि आपको लौटने के लिए भी उतनी ही राह तय करनी है जितनी मंजिल तक जाने में लगेगी। दोस्त, हर वक्त दूसरों की सफलता के बारे में जानने के बजाय खुद की सफलता पर काम करो। अगर आप उस इंसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदलेगा तो वो आप हैं दोस्त। जो कुछ भी करो जुनून के साथ करो, वरना मत करो। दुनिया की हर समस्या आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक देगी दोस्त। जब तक किसी काम को किया नहीं जाता तब तक वह असंभव ही लगता है। आप अपने लक्ष्य को ऊंचा रखिए और तब तक मत रुकिए जब तक आप उसे हासिल नहीं कर लेते। याद रखना दोस्त, नाकामयाब लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल लेते हैं और कामयाब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं।
एक ऐसा लक्ष्य निर्धारित करें जो आपको बिना हासिल किए चैन से सोने ना दे। आप अपनी काबिलियत को पहचानो। आप मुर्गी नहीं हो जो जीवन भर जमीन पर रेंगते रहो। आप बाज हो दोस्त, आसमान का सीना चीरते हुए उड़ान भर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करें एवं मेरे चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। थैंक यू दोस्त, धन्यवाद।